हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel IR study में। दोस्तों इस वीडियो में हम चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये चक्रवृद्धि ब्याज का पहला ही पार्ट है, इसमें हम इसके बेसिक को भी सॉल्व करेंगे। इससे पहले हमने percentage, profit and loss and simple interest के सभी के सभी क्वेश्चन को R.S Aggarwal की बुक से सॉल्व कर लिया है। यदि आपने पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो आप उनको भी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा भी गया है कि जो भी हमारा सीआई होता है यानी कि compound interest होता है, वो क्या होता है, उस पर हमें ब्याज पे भी हर साल ब्याज मिलता है। जैसे कि हमने साधारण ब्याज में देखा था कि साधारण में ब्याज में क्या होता है, वहाँ पर हर साल ब्याज क्या है, इक्वली मिलता है। अगर पहले साल मान लो हमें दस रुपये मिले हैं तो दूसरे साल भी दस मिलेंगे, तीसरे साल भी दस मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलने लगता है हमें। मान लीजिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए एक हज़ार रुपये की राशि और रेट है हमारा टेन परसेंट की। तो पहले साल जो देखिए हमें ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, यहाँ पर पहले साल ब्याज मिलेगा हमें सौ रुपये का। तो वो राशि जोड़ करके कितनी हो जाएगी यहाँ पर एक हज़ार हमारा क्या है मूलधन था और सौ रुपये का हमें ब्याज मिल गया, तो राशि हो गई। अब वो यहाँ पर देखिए कितनी हो जाएगी, ग्यारह सौ रुपये। तो अब जो हम मिलेगा ना हमें वो अगले साल इसके ऊपर टेन परसेंट का हमें इंटरेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए अब की बार हमें कितना इंटरेस्ट मिल जाएगा, एक सौ दस का इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो देखिए अभी राशि हमारी कितनी हो जाएगी यहाँ पर देखिए बारह सौ दस के बराबर वो हो जाएगी। यानी कि यहाँ पर ब्याज हर साल ब्याज के ऊपर भी काउंट होता जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल सी चीज़ ये है, अगर साधारण ब्याज होता तो यहाँ पर क्या होता, ब्याज अगर पहले साल सौ का मिला है तो दूसरे साल भी वो सौ का ही मिलता। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर देखिए, जो भी हमारा अमाउंट होता है, अमाउंट मतलब मिश्रधन जो होता है हमारा, वो प्रिंसिपल में अगर हम इंटरेस्ट को जोड़ देंगे, जो भी हमें ब्याज मिला है, तो मूलधन में अमाउंट को यानी कि मूलधन में ब्याज को जोड़ने पर हमें मिश्रधन प्राप्त होता है। अब देखिए इसका जो compound interest का फॉर्मूला होता है निकालने का, वो क्या होता है, होता है प्रिंसिपल इंटू में आ जाए one plus R upon hundred, यहाँ पर आ जाएगा ये एन। एन क्या है यहाँ पर देखिए, ये वर्षों की संख्या होती है। यहाँ पर अगर पावर एक है तो एक साल है, पावर दो है तो दो साल है, तीन है तो तीन साल है। लेकिन हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले का आपको यूज़ नहीं करना है, यानी कि इसको याद भी अगर आपको ये ना रहे तो कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर नहीं होगी, क्योंकि इससे हम क्वेश्चन को नहीं सॉल्व करेंगे। इसी से क्या होता है, रेशियो मेथड निकल के आता है और इफेक्टिव रेट, हम क्या करेंगे उन दोनों मेथड का यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो देखिए इफेक्टिव रेट बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ऐसे क्वेश्चन में, तो इफेक्टिव रेट आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। दो साल वाले तो क्वेश्चन हम क्या करेंगे, बिना पेन चलाए भी सॉल्व कर सकते हैं इफेक्टिव रेट से। कैसे कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर इफेक्टिव रेट।
मान लीजिए पहले साल जो ब्याज की दर है वो टेन परसेंट है तो दूसरे साल भी टेन परसेंट होगी, यानी कि यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दो साल देखिए एक हज़ार क्या है हमारा, मान लीजिए मूलधन है, और यहीं पर चलिए हम लिख लेते हैं कि पी बराबर देखिए हमारा क्या है यहाँ पर ये एक हज़ार मूलधन है, और देखिए यहाँ पर जो आर का मान हमें दिया है वो टेन परसेंट है, और टी का जो मान है देखिए यहाँ पर दिया है दो साल का, तो यहाँ पर सी आई बराबर कितना होगा ये हमसे यहाँ पर पूछा गया है। तो एक तरीका क्या है, हम इसको फॉर्मूले में पुट करके निकाल लेंगे। दूसरा तरीका क्या है, हम इसको रेशो से भी सॉल्व करेंगे, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह ऐसे करके। दूसरा तरीका यहाँ पर इफेक्टिव रेट भी होता है। ये तो देखिए आसान क्वेश्चन है तो हम यहाँ पर इफेक्टिव रेट लगा सकते हैं, रेशो भी लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ब्याज की दर देखिए एक साल में अगर हमें टेन परसेंट मिलेगा प्लस के दूसरे साल यहाँ पर टेन, लेकिन दूसरे साल ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलेगा तो प्लस कर देंगे हम दस गुणा में यहाँ जाएगा ये दस बट्टे में यहाँ जाएगा देखिए सौ, तो देखिए जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा यहाँ, दस और दस बीस और एक इक्कीस। अल्टीमेटली दो साल में जो हमें compound interest मिलेगा वो कितना मिलेगा, इक्कीस परसेंट का मिलेगा। तो हम एक हज़ार का जब इक्कीस परसेंट निकालेंगे देखिए तो कितना निकल के आ जाएगा हमारा, दो सौ दस निकल के आ जाएगा। तो जो देखिए हमारा जो सी आई निकल के आएगा वो कितना आएगा, दो सौ दस निकल के आ जाएगा। इफेक्टिव रेट से देखिए बहुत जल्दी हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मान लीजिए यहाँ पर रेट अगर मान लीजिए पाँच परसेंट दे दी जाए, या मान लीजिए इसी क्वेश्चन में अब की बार बोल दिया जाए कि जो समय है हमारा वो तीन साल है, तब कैसे निकालेंगे हम। देखिए दो साल की जो इफेक्टिव रेट निकल के आई है टेन परसेंट वो कितने आई, इक्कीस परसेंट। तो तीसरे साल के हम एक बार और निकाल लेंगे, यानी कि यहाँ कर देंगे हम इक्कीस प्लस के यहाँ जा गए दस प्लस के यहाँ जा गए दो सौ दस इंटू में यहाँ जा गए सौ के, वो सॉरी दस के, तो यहाँ जाएगा बट्टे में सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, यहाँ ये जीरो हटेगा तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा ये, तो इक्कीस और दस देखिए कितने हो जाएगा यहाँ इकतीस प्लस कर देंगे इसमें टू पॉइंट वन, तो हमारी इफेक्टिव रेट कितनी निकल के आ जाएगी यहाँ पर देखिए तैंतीस दशमलव एक परसेंट। जो तीन साल में हमें देखिए compound interest मिलेगा एक हज़ार के ऊपर, वो कितना मिलेगा हमें इकतीस दशमलव एक परसेंट का हमें ब्याज मिलेगा। तो देखिए इफेक्टिव, अब देखिए जब हम इन क्वेश्चन को यानी कि इस मेथड को हम जब क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको ज़्यादा चीज़ें ये क्लियर होगी, बट आपको ये जो सक्सेसिव फार्मूला होता है ये आपको ध्यान रखना है। इसका यूज़ हमने काफ़ी किया है, प्रॉफिट एंड लॉस में भी इसका यूज़ किया है, परसेंटेज में भी इसका यूज़ हमने किया है, और सीआई में भी इसका यूज़ हम बहुत ज़्यादा करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर मान लीजिए यही क्वेश्चन होता है यहाँ पर, अब दे दिए यहाँ पर फिर से हम इसको ले लेते हैं, चलिए यही एग्जाम्पल ले लेंगे हम, टेन परसेंट यहाँ पर क्या है रेट है हमारी, और टाइम हमारा क्या है यहाँ दो साल है। और देखिए हमें क्या पूछा गया है इसका compound interest कितना होगा। देखिए रेट हमारी टेन परसेंट है, इसका मतलब क्या है एक दस के ऊपर एक का ब्याज मिलेगा, यानी कि दस टेन परसेंट मतलब एक बटे दस के बराबर होता है। तो देखिए समय अगर दो साल का तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो हमारा प्रिंसिपल है और जो हमारा अमाउंट है उसका रेशो हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो देखिए हमें दस के ऊपर क्या मिलेगा, एक का ब्याज मिलेगा, तो कितने अमाउंट हो जाएगा हमारा ग्यारह। और देखिए समय अगर हमारा दो साल है तो हम क्या करेंगे दो का स्क्वायर कर देंगे, तो दो का स्क्वायर कर देंगे, ये हमारा निकल के आ जाएगा रेशो प्रिंसिपल और अमाउंट का। स्क्वायर क्योंकि हमने अगर आपको दो साल दिया तो आप स्क्वायर करेंगे, तीन साल दिया गया है तो आप क्यूब करेंगे। अगर ये नहीं करना तो आप दो साल है तो आप दस से ग्यारह लिखेंगे, तीन साल है तो फिर से आप दस से यहाँ पर ग्यारह लिखेंगे, ये जीरो नहीं, ये दस से ग्यारह हो जाएगा। तो ऐसा लिखने से बेहतर है कि आप क्या करेंगे, जितने साल भी दिया गया आप उतना ही यहाँ पर स्क्वायर उसका कर देंगे। जैसे यहाँ पर ये दो साल है तो दो का हम स्क्वायर करेंगे डायरेक्टली, कितना आ जाएगा हमारा प्रिंसिपल का रेशो तो आ जाएगा देखिए यहाँ पर ये सौ, और जो हमारा अमाउंट का रेशो आएगा वो कितना आएगा एक सौ इक्कीस, मतलब ब्याज हमें कितना मिलेगा देखिए इक्कीस का हमें यहाँ पर ब्याज मिलेगा। तो देखिए हमें प्रिंसिपल का मान हमें दिया है कितना यहाँ पर एक हज़ार है, इंटरेस्ट का मान हमसे पूछा गया तो ये इसका कितने गुना है देखिए ये है इसका दस गुना, तो हमारे ब्याज का भी हम दस गुना कर देंगे। ये इसका कितने गुना है दस गुना है, तो इसमें भी हम दस से गुना कर देंगे तो हमारा जो ब्याज निकल के आ जाएगा वो कितना आ जाएगा दो सौ दस। अगर देखिए हमसे पूछा जाता है कि अमाउंट कितना है यानी कि मिश्रधन कितना है, तो हम इसमें भी दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो यहाँ निकल के आ जाएगा मिश्रधन वो कितना आ जाएगा बारह सौ दस रुपये हमारा मिश्रधन निकल के आ जाएगा। तो देखिए इसके अलावा एक और तरीका होता है इन क्वेश्चन को सॉल्व करने का, वो कहाँ से आता है, वो यहीं से निकल के आता है, यानी कि रेशो निकल के आता है। जैसे दो साल है तो यहाँ जाएगा ये दो साल के लिए हम यूज़ करेंगे रेशो, दो रेशो एक का यूज़ करते हैं हम दो साल के लिए, गोल्डन रेशो भी इसको बोला जाता है। तीन साल है तो तीन रेशो तीन रेशो एक का यूज़ करेंगे, चार साल है तो मतलब चार छः चार एक का यूज़ हम करेंगे, पाँच साल है तो पाँच दस दस पाँच एक का यूज़ करेंगे। तो ये वाले रेशो से भी हम इनको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर <clears throat> इसको मैं साफ़ कर देता हूँ तो रेशो से, अब ये रेशो आता कहाँ से वो भी हम प्रूव कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो इनका ये सारे के सारे ये इसी फॉर्मूले से निकल के आए हुए हैं मेथड है। तो देखिए यहाँ पर दो साल के लिए रेशो का जो यूज़ करते हैं हम टू रेशो का यूज़ करते हैं। अब देखिए एक हज़ार का हमें अगर दस परसेंट निकालना होगा तो कितना निकल के आ जाएगा, यहाँ पर इसका हम दस परसेंट निकालेंगे तो सीधा सीधा सौ निकल के आ जाएगा। तो देखिए सौ निकल के आ गया एक हज़ार का दस परसेंट। अब इसका भी हमें दस परसेंट निकालना है सौ का तो दस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ आ जाएगा रेशो टू रेशो वन में हमें क्या मिलेगा, यहाँ ब्याज मिलेगा। जो शुरू वाला होता है वो तो देखिए हमारा होता है साधारण ब्याज और बाद में मिलता है हमें चक्रवृद्धि ब्याज। तो यहाँ जाके दो सौ प्लस कर देंगे हम इसमें दस, तो देखिए यहाँ पर भी हमारा जो ब्याज निकल के आएगा दो सौ दस ही निकल के आएगा। तो देखिए यहाँ पर हम इस वाले मेथड का भी यूज़ करेंगे। ये रेशो भी आप याद कर सकते हैं, दो साल के लिए टू रेशो वन का हम यूज़ करते हैं, तीन साल के लिए हम तीन तीन एक का यूज़ करते हैं। तो तीन साल तक ही आप याद रख लीजिए, दो ही रेशो अगर आप याद रख लेंगे तो भी यहाँ पर काम चल जाएगा आपका। ये देखिए यहाँ पर पहला एक साल का यानी कि दो साल का और तीन साल का आप रेशो यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। तो देखिए हम अगर एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा, अगर हम ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो देखिए कितना आएगा हमारा, ग्यारह का स्क्वायर यहाँ से आता है एक सौ इक्कीस। अगर हम ग्यारह का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, देखिए ग्यारह का क्यूब आएगा यहाँ पर तेरह सौ इकतीस के बराबर। अब देखिए मैंने क्या किया यहाँ पर इसका एक हटा दिया, इसका भी एक हटा दिया, तो देखिए यहाँ पर रेशो कितना आ गया, ये पहले साल का तो पहले एक ही आ गया, दूसरे साल का टू रेशो वन, तीसरे साल का देखिए तीन तीन एक, तो देखिए ये तीन साल का रेशो आ गया, यहाँ पर ये दो साल का रेशो आ गया। आप ऐसे भी इसको ध्यान रख सकते हैं।
तो अब देखिए हमने क्या किया, इसका थोड़ा सा बेसिक समझ लिया, यानी कि अब हम डायरेक्टली क्वेश्चन पर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए अब हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए आप क्या कर सकते हैं, इफेक्टिव रेट भी लगा सकते हैं और यहाँ पर आप रेशो मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए प्रिंसिपल यहाँ पर हमें दिया हुआ है, क्वेश्चन पढ़ लेते चलिए हम पहले। दिया गया यहाँ पर देखिए पैंतालीस हज़ार रुपये पर पंद्रह परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष के अंत में कितना चक्रवृद्धि ब्याज हमें मिलेगा। तो देखिए प्रिंसिपल और अमाउंट का हम रेशो यहाँ पर लिखेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए पंद्रह परसेंट हमें रेट दी गई है और समय दिए गए हमें दो साल का, तो इसका मतलब होता है पाँच या पंद्रह और यहाँ जाएगा देखिए ये पाँच चौक बीस, तो बीस तीन सही तो सॉरी तीन बटे बीस क्या हो जाएगा, पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगा। मतलब यहाँ पर वैल्यू जो हो जाएगी, प्रिंसिपल हमारा बीस है, तीन का हमें इस पर इंटरेस्ट मिलेगा तो अमाउंट हमारा हो जाएगा यहाँ पर ये तेईस। और देखिए टाइम दो साल का है तो हम क्या करेंगे, इनका स्क्वायर कर देंगे सीधा सीधा। तो यहाँ पर हमने इसका स्क्वायर कर दिया है। <clears throat> अगर देखिए आपको स्क्वायर नहीं करना तो आप बीस को दो बार लिख देंगे, बीस रेशो तेईस, बीस रेशो तेईस। अब देखिए बीस का स्क्वायर होता है यहाँ पर चार सौ और यहाँ पर तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस के बराबर। तो देखिए हमें जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, हमारा प्रिंसिपल तो है चार सौ और अमाउंट है हमारा पाँच सौ उनतीस, तो हमें ब्याज कितने का मिला है यहाँ पर एक सौ उनतीस का हमें ब्याज मिला है। It means यहाँ पर देखिए प्रिंसिपल हमें दिया हुआ है चार सौ, पर क्वेश्चन में बोला गया कि प्रिंसिपल है पैंतालीस हज़ार रुपये, यानी कि चार सौ की वैल्यू हमें दी गई है, एक सौ उनतीस की वैल्यू हम यहाँ पर निकाल लेंगे। तो देखिए हम इसको यहाँ लिख लेते हैं कि जो पैंतालीस हज़ार हमें दिया गया है ये किसकी वैल्यू है, ये चार सौ की वैल्यू है और एक सौ उनतीस की वैल्यू हमसे यहाँ पर पूछी गई है, तो एक सौ उनतीस का मान हमें यहाँ पर निकाल लेना है। अब देखिए यहाँ पर जो कट रहा है हम उसको काट देंगे पहले। तो देखिए दो जीरो से तो हम दो जीरो को काट देंगे। इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से दो से इसको काट लेंगे हम, तो यहाँ से चार सौ पचास को दो दूना में चार, दो दूना में चार, दो पंजे दस। अब देखिए दो दो सौ पच्चीस यहाँ आ जाएगा ये एक सौ उनतीस, इन दोनों की हमें मल्टीप्लाई कर लेनी है और फिर दो से हम क्या करेंगे उसको डिवाइड कर देंगे। या फिर देखिए ऐसा ना करने के हम क्या करेंगे, इसको कैलकुलेशन आसान बना लेंगे। हम क्या करते हैं दो से इसको काटते नहीं है, ऊपर जो बच गया देखो ऊपर तो बच जाएगा यहाँ पर ये चार सौ पचास और यहाँ पर बच जाएगा ये एक सौ उनतीस और बटे में कितना है यहाँ पर ये चार है। तो हम पहले इनकी ही गुणा कर लेते हैं डायरेक्टली एक सौ चार सौ पचास के और एक सौ उनतीस की। तो देखिए इतनी कैलकुलेशन तो आपको करनी होगी यहाँ पर, क्योंकि कॉन्सेप्ट ही यहाँ पर देखिए कॉन्सेप्ट ही आपको समझना है, कैलकुलेशन तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसे कर सकते हैं। बाकी सबसे ज़्यादा जो देखिए अर्थमेटिक मैथ में कैलकुलेशन बनती है वो compound interest में ही बनती है। यहाँ पर बहुत भर भर के कैलकुलेशन पूछी जाती है एग्जाम में। तो देखिए इनकी मल्टीप्लाई हमें करनी है, इसकी मल्टीप्लाई करना भी आसान है। देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, नौ गुणा में पाँच इसको तोड़ सकते हैं। तो पहले हम पाँच में मल्टीप्लाई कर लेते हैं फिर नौ से कर लेंगे, जैसे मर्जी चाहे आप ऐसे इसको कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको मैं साफ़ कर देता हूँ, यहाँ पर जगह हमें मिल जाएगी। तो पहले हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ उनतीस में, जीरो तो देखिए यहाँ ऐसा का ऐसे रहेगा, पाँच नम पैंतालीस आ जाएगा, चार बचेगा ये पाँच दूना में दस और चार चौदह का चार हासिल लेगा एक पाँच पाँच और एक छः का छः। अब हम नौ से मल्टीप्लाई कर लेंगे इसमें तो जीरो, यहाँ जाएगा नौ पंजे पैंतालीस, यहाँ बच जाएगा ये चार, नौ छंग चौवन, चौवन और चार कितने हो जाएगा यहाँ पर ये साठ हो जाएगा, छः बचेगा, नौ चौक आ जाएगा यहाँ नौ छंग चौवन और चार यहाँ कितना आ जाएगा ये अट्ठावन आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे इसमें चार से डिवाइड लगा देंगे, तो देखिए चार से इसको डिवाइड लगाएंगे हम, चार एकम चार आ जाएगा, यहाँ एक बचेगा ये। फिर देखिए यहाँ जाएगा ये चार चौक सोलह, फिर दो बच गए यहाँ पर ये चार पंजे आ जाएगा यहाँ बीस, तो देखिए चार पंजे यहाँ जाएगा ये बीस के बराबर। कहीं हमने मिस्टेक तो नहीं कर दी यहाँ पर, देखिए चार पंजे यहाँ जाएगा ये चार एकम चार, दो बचा चार चौक सोलह, दो बचा चार पंजे बीस। ऑप्शन यहाँ पर देखिए इसमें ये नहीं है, चार पंजे बीस आ गया यहाँ पर देखिए, अभी चार एकम चार आ जाएगा यहाँ पर ये। फिर देखिए यहाँ कितना बचेगा, यहाँ एक बच जाएगा, ये चार दूने में आठ आ जाएगा। देखिए चौदह हज़ार पाँच सौ बारह यहाँ पर आ रहा है निकल के ऑप्शन में यहाँ पर, जबकि कहीं पर भी नहीं दिया गया है। देखिए ये हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आंसर जो आएगा वो चौदह हज़ार पाँच सौ बारह के बराबर हमारा इसका आंसर, मतलब कैलकुलेशन यहाँ पर देखिए आपको इसकी करनी थी। दूसरा तरीका भी देखिए हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। इसका दूसरा तरीका क्या है, देखिए रेट हमारी कितनी है, पंद्रह परसेंट है, एक साल में पंद्रह परसेंट है, तो हम क्या करेंगे इसकी इफेक्टिव रेट निकाल लेंगे। पंद्रह दूना तीस, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन, मतलब देखिए पंद्रह प्लस कर देंगे हम यहाँ पर ये पंद्रह प्लस यहाँ जाएगा देखिए पंद्रह गुणा में यहाँ जाएगा ये पंद्रह बटे में सौ। सक्सेसिव हमने यहाँ पर ये लगाया है, यहाँ पर देखिए सक्सेसिव फॉर्मूला हमने यहाँ पर पुट कर दिया। पंद्रह दूना में पंद्रह पंद्रह कितने हो जाएगा यहाँ पर ये तीस हो जाएंगे, तो यहाँ जाएगा ये तीस प्लस पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, तो पॉइंट यहाँ लग जाएगा ये बटे में सौ जो लिखा हुआ है उसका हमने पॉइंट लगा दिया यहाँ पर। तीस और दो यहाँ कितना आ जाएगा ये बत्तीस पॉइंट यहाँ जाएगा ये दो पाँच। इसका मतलब क्या है यहाँ पर जो पंद्रह परसेंट के इफेक्टिव रेट निकल के आई है, देखिए इतना लंबा हमें इसको करना नहीं, इतनी तो हम मन में ही कर लेंगे कि पंद्रह गुना में हो जाएगा तीस, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, तो दो पॉइंट मतलब पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो यहाँ आ जाएगा बत्तीस पॉइंट दो पाँच क्या आ जाएगी इफेक्टिव रेट। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम पैंतालीस हज़ार जो हमें दिया गया है इसका हम बत्तीस पॉइंट यहाँ दो पाँच परसेंट निकाल लेंगे, तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा। ऐसे भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अब हम। दिया गया यहाँ पर दस हज़ार का तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, जबकि ब्याज की जो दर है यहाँ पर प्रथम तो देखिए यहाँ पर चार परसेंट है, द्वितीय पाँच परसेंट और तृतीय यहाँ पर छः परसेंट है। तो देखिए कब हमें कहाँ कैसे यूज़ करना है वही चीज़ यहाँ पर मैटर करती है। तो देखिए हमें दिया गया पहले साल तो पाँच चार परसेंट है, तो देखिए प्रिंसिपल और अमाउंट का जब रेशो हम यहाँ पर लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, चार परसेंट का मतलब होता है एक बटे पच्चीस। तो प्रिंसिपल अगर हमारा पच्चीस है तो अमाउंट कितना हो जाएगा, एक का ब्याज मिलकर छब्बीस आ जाएगा। दूसरे साल है पाँच परसेंट मतलब बीस से हो जाएगा इक्कीस, और तीसरे साल जो है छः परसेंट है मतलब पचास से वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पर, ये तिरपन होने वाली है। अब देखिए इसका यूज़ तो हम यहाँ पर नहीं करने वाले। देखिए यहाँ पर अगर आप ऐसे इसको सॉल्व करने लगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट यहाँ पर कैलकुलेशन होने वाली है। तो ऐसे ही कैलकुलेशन में हमें यानी कि ऐसे ही क्वेश्चन में हमने यूज़ करना है कि इसका यहाँ पर सक्सेसिव फॉर्मूले का यहाँ पर हम यूज़ करेंगे। तो देखिए सक्सेसिव हम लगा देंगे यहाँ पर, तीन साल का दिया है, पहले दो का निकाल लेंगे, फिर यहाँ पर एक का निकाल लेंगे। अब ज़रूरी नहीं है कि पहले कौन सा लेना, आप शुरू वाले ले सकते हैं या बाद वाले ले सकते हैं, बीच वाला ले सकते हैं। तो हम लिखेंगे नहीं, अब डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर चार प्लस के यहाँ जाएगा पाँच, प्लस के यहाँ जाएगा चार गुणा में पाँच बटे सौ के, तो पाँच और चार तो देखिए नौ आ गया यहाँ, प्लस यहाँ कितना आ जाएगा पाँच चौक बीस, तो बीस आ जाएगा यहाँ, एक पॉइंट यहाँ हटेगा तो पॉइंट टू, तो यहाँ आ जाएगा पॉइंट टू। मतलब इसको जब हमने सॉल्व किया है तो यहाँ की इफेक्टिव रेट आ गई दो साल की नौ पॉइंट दो के बराबर। तो देखिए एक बार अब हम क्या करेंगे इसके साल सॉल्व करने के इसको छः परसेंट को, तो यहाँ पर फिर से हम छः परसेंट को इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ जाएगा नाइन पॉइंट टू प्लस के यहाँ जाएगा सिक्स इंटू में, सॉरी यहाँ पर ये प्लस आएगा फिर से, फिर आएगा यहाँ पर देखिए नाइन पॉइंट टू इंटू में सिक्स अपॉन में आ जाएगा यहाँ पर ये हंड्रेड। तो तीन साल की इनके हमने क्या किया इफेक्टिव रेट निकालनी, तो नौ और छः देखिए यहाँ जाएगा पंद्रह दशमलव दो के बराबर, प्लस कर देंगे हम इसमें, पहले हम इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे छः की, छः दूना में हो जाएगा बारह, एक बचा छः नम चौवन और एक पचपन का पचपन। तो देखिए दो दो जीरो नीचे और एक पॉइंट यहाँ पे, तो पॉइंट जो लगेगा वो यहाँ लग जाएगा। तो इसमें प्लस कर देंगे हम फाइव फाइव टू को। तो देखिए यहाँ इसमें जब हम प्लस करेंगे ये फाइव फाइव टू को, तो कितना आ जाएगा यहाँ दो पाँच सात पॉइंट यहाँ आ जाएगा फाइव वन। इफेक्टिव रेट जो निकल के आगे देखिए हमारी वो आ गई पंद्रह पॉइंट यहाँ पर सात पाँच दो परसेंट। तो हम क्या करेंगे देखिए ये कैलकुलेशन इतनी हमने मन में ही कर लेनी थी, दो दो तो देखिए हम मन में ही कर लेंगे, तीसरा को हमें लिखना पड़ेगा। अब देखिए हमें आसान दी गई है कैलकुलेशन, ये आंसर समझ लो हमारा आ ही गया, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ये मान लो यहाँ पॉइंट नहीं है तो यहाँ क्या लिखा हुआ है पंद्रह हज़ार सात सौ बावन, और एक ही ऑप्शन में देखिए यहाँ ये दिया गया पंद्रह हज़ार सात सौ बावन, पॉइंट को आप भूल जाइए एक तरफ से। अगर देखिए हम यहाँ दस हज़ार का भी ये निकाल लेंगे, यहाँ लिखा हुआ है ये दस हज़ार, इसका हमें निकालना है यहाँ पर ये पंद्रह, यहाँ पर देखिए सात पाँच दो। अब देखिए यहाँ पॉइंट जो है ये तीन अंकों के बाद है, तो हमने क्या किया नीचे तीन जीरो बढ़ा दिए और दो जीरो यहाँ पर परसेंटेज के आ जाएंगे, परसेंट का साइन जब हटेगा तो देखिए तीन जीरो से तो तीन जीरो कैंसिल कर दिया हमने, एक जीरो से हमने यहाँ से एक जीरो कैंसिल कर दिया, तो यहाँ से ये जीरो हटेगा तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा बस। तो पंद्रह सौ देखिए यहाँ जाएगा पंद्रह सौ पिछहत्तर रुपये बीस पैसे, ऑप्शन ये आ जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए इफेक्टिव रेट्स हमने बहुत ही कम समय में ही इसको हम सॉल्व कर लेंगे जब आपको इसको समझ आ जाएगा। तो देखिए आप जब इसको खुद से सॉल्व करेंगे तो आप बहुत कम टाइम में ही इसको सॉल्व कर लेंगे। रेशो से आपको इसको सॉल्व नहीं करना है वरना आप इसमें फंस जाएंगे।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर दिया गया है कि सोलह हज़ार सॉरी यहाँ पर एक लाख साठ हज़ार का दो वर्ष में टेन परसेंट वार्षिक दर से छमाही दे चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर छमाही दे दिया गया है, यानी कि जो टेन परसेंट की हमें दर दी गई है, देखिए दस परसेंट की जो दर है वो कितने की है, ये बारह महीने की है। तो देखिए बारह महीने की जो दर है वो कितनी है, टेन परसेंट है। तो पाँच परसेंट की जो दर आ जाएगी वो किसके लिए आ जाएगी, छः महीने के लिए आ जाएगी। छमाही हमसे पूछा गया है तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, रेट आधी हो जाएगी, आधी रेट हो जाएगी और टाइम पीरियड यहाँ पर दुगना हो जाता है। मतलब समय तो उतना ही रहता है लेकिन यहाँ पर छः छः महीने के जो पीरियड बनेंगे वो चार बनेंगे। तो देखिए दो साल है, दो साल में कितने महीने होते हैं, देखिए चौबीस महीने तो, तो एक छः महीने का बनेगा, फिर एक छः महीने का, फिर एक छः महीने का, फिर एक छः महीने, और हर छः महीने में रेट जो लगेगी वो पाँच परसेंट के यहाँ पर लगेगी। हर छः महीने में पाँच परसेंट की रेट लगेगी। It means पाँच पाँच परसेंट के चार टाइम पीरियड यहाँ पर भरने वाले हैं। तो पाँच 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 परसेंट के रेट हमें यहाँ पर लगने वाली है। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, रेशो मेथड का यूज़ करेंगे, इसमें हम सक्सेसिव नहीं लगाएंगे वरना कैलकुलेटिव होने वाला है ये सवाल भी। तो देखिए कहाँ पर क्या यूज़ करना है वही हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो देखिए पाँच परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू हमें पता है कितना होता है, एक बट्टे बीस के बराबर होता है। देखिए यहाँ तो ये प्रिंसिपल है, यहाँ पर ये अमाउंट है। पाँच परसेंट मतलब पाँच से वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे यहाँ पर, ये बीस होने वाली है। अब यहाँ पर देखिए बीस यहाँ पर कितनी बार हो जाएगा, ये चार बार हो जाएगा, क्योंकि पाँच पाँच परसेंट के हमने देखा था यहाँ पर ये चार टाइम पीरियड बने हैं। यहाँ पर हमने यहाँ पर पावर फोर क्यों नहीं किया इनका, पावर फोर करेंगे तो यहाँ पर देखिए कैलकुलेशन हमारे बढ़ जाएंगी। यानी कि अब देखिए आपको लग रहा होगा यहाँ पर ये कैलकुलेशन करना आसान नहीं है, मुश्किल है ये, लेकिन ये कुछ भी नहीं है। यहाँ पर देखिए आप दो दो को सॉल्व कर लेंगे, यहाँ पर इनको दो यहाँ पर सॉल्व होंगे, दो यहाँ पर, मतलब देखिए इसको हम कैसे लिख सकते हैं अब प्रिंसिपल यहाँ पर ये अमाउंट का रेशो हमने लिखा तो हम बीस यहाँ पर कर देंगे, बीस गुणा में बीस यहाँ जाएगा चार सौ और रेशो यहाँ जाएगा चार सौ इकतालीस। फिर देखिए नीचे कितना आ जाएगा, अब इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे हम, कितना आ जाएगा यहाँ पर ये चार सौ और यहाँ जाएगा ये चार सौ इकतालीस। तो देखिए यहाँ पर दिया गया, अब ये इसकी दोनों की मल्टीप्लाई हमने कर ली तो कितना आ जाएगा यहाँ पर ये सोलह, चार चौका आ जाएगा यहाँ सोलह और चार जीरो हम यहाँ पर बढ़ा देंगे, चार जीरो हमने यहाँ पर लगा दिए। तो देखिए एक लाख साठ हज़ार रुपये हमारा प्रिंसिपल निकल के आ गया और क्वेश्चन में भी यहाँ पर ये एक लाख साठ हज़ार ही हमारे प्रिंसिपल दिया गया, मतलब ये क्वेश्चन हमारे लिए आसान हो गया। इन दोनों के गुणा करने पर हम इन दोनों में से अंतर ले लेंगे तो आंसर हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनका अंतर ले लेंगे। अब देखिए इकतालीस गुणा इकतालीस करेंगे हम, तो इकतालीस गुणा इकतालीस करना आसान है, कैसे, इतनी गुणा आपको करनी चाहिए। देखिए एक यहाँ एक की गुणा एक में करी हमने, एक ही आएगा। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया, कैसे, सोलह हज़ार में से देखिए एक को जो हम यानी कि एक में से इधर जो वैल्यू आएगी ना वो इस वाली वैल्यू से बड़ी होगी, तो इधर यानी कि अब एक में से जब हम जीरो को घटाएंगे तो इकाई का इकाई का अंक जो आएगा हमारा वो एक ही आएगा, और एक ही ऑप्शन में देखिए इकाई अंक दिया गया है ऑप्शन बी।
तो आंसर तो देखिए हमारा यहाँ पर आ जाएगा, पर हमें इसको पूरा सॉल्व करना है। बाकी ये कॉन्फिडेंटली आप इसको आंसर लगा सकते हैं क्योंकि इकाई अंक यूनिट डिजिट हमारा एक ही आने वाला है। देखिए एक गुणा एक में कर लिया हमने, फिर चार एकम चार, चार एकम चार, आठ का आठ, लास्ट में देखिए इक्यासी आएगा, इक्यासी यहाँ पर दिया गया है, ये रहा देखो। तो इतना भी हम सॉल्व करके आगे बढ़ जाएंगे, इसको पूरा भी हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी हम इसको पूरी मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ जाएगा चार एकम चार, चार एकम चार, यहाँ जाएगा ये सोलह, चार चौक सोलह, तो चौबीस का चार आ जाएगा। यहाँ पर देखिए दो बचेगा ये, फिर चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, बत्तीस और दो चौंतीस का चार आ जाएगा, चौंतीस का चार यहाँ हासिल तीन लगेगा। यहाँ पर देखिए चार चौक सोलह और तीन सोलह और तीन यहाँ जाएगा ये उन्नीस के बराबर। अब देखिए ये आ गया हमारा अमाउंट, ये है हमारा क्या मूलधन। इनका दोनों का जब हम अंतर करेंगे तो देखिए यहाँ जाएगा ये, इन दोनों का अंतर करने के बाद चौंतीस हज़ार चार सौ इक्यासी के बराबर। तो देखिए इतना ही निकल के आया, क्योंकि देखिए इसका मान जो दिया है हमें यही दिया हुआ है, क्वेश्चन में भी हमें एक लाख साठ हज़ार दिया है, हमारे हिसाब से भी एक लाख साठ हज़ार ही आया। तो दोनों का अंतर कितना आ गया, यानी कि ब्याज कितना निकल के आ गया हमारा चौंतीस हज़ार चार सौ इक्यासी। बाकी इतना इतना हमने गुणा नहीं करनी थी, हम इकाई अंक देख कर ही इसको आगे बढ़ जाते। यहाँ पर हम यहाँ पर हम सक्सेसिव नहीं लगाएंगे वरना कैलकुलेशन हमारी और ज़्यादा टिपिकल होने वाली है। <clears throat> Sorry. अब देखिए यहाँ दिया गया है कि सोलह हज़ार का बीस परसेंट वार्षिक दर से नौ माह का चक्रवृद्धि ब्याज यहाँ पर कितना होगा जबकि त्रैमासिक संयोजित किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर दर है कितनी बीस परसेंट, टाइम है कितना, देखिए यहाँ पर टाइम है यहाँ पर बारह महीने का, यानी कि एक साल का। अब एक साल में दर कितनी है यहाँ पर, एक साल में दर है बीस परसेंट। तो देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पर चार से डिवाइड लगाते हैं दोनों में, चार पंजे कितना आ जाएगा यहाँ बीस, तो यहाँ आ जाएगा चार तिया बारह, तीन महीने। तो तीन महीने के लिए जो दर आएगी निकल के वो कितनी आ जाएगी पाँच परसेंट, क्योंकि क्वेश्चन में हमें बोला गया कि त्रैमासिक हमें यूज़ करना है, तो नौ महीने का हमें निकालना, मतलब तीन तीन महीने के देखिए तीन पीरियड बनने वाले हैं, तीन महीने फिर तीन महीने फिर तीन महीने, और इन तीन तीन महीनों में जो दर मिलेगी वो कितनी मिलेगी, यहाँ पर भी पाँच परसेंट, इसमें भी पाँच परसेंट और इसमें भी पाँच परसेंट। <clears throat> तो पाँच पाँच परसेंट के यहाँ पर तीन पीरियड बनने वाले हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाएंगे किससे निकलने के, हम यहाँ पर हम निकाल लेंगे क्वेश्चन की वैल्यू को सक्सेसिव से, क्योंकि तीन साल का पाँच परसेंट सक्सेसिव ये आपको याद भी रख लेना है, याद नहीं है तो भी आप इसको सॉल्व कर लेंगे। बाकी ये होता है देखिए पंद्रह पॉइंट छिहत्तर पच्चीस के बराबर, इतना परसेंट हमें निकालना है सोलह हज़ार का। अगर ये याद नहीं है तो आप क्या करेंगे, इसको यहाँ लिख लेंगे वैल्यू को एक्स प्लस के यहाँ जाएगा वाई प्लस के एक्स वाई बाई हंड्रेड। दो बारी में आप इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर हमारा इतना ही निकल के आने वाला है। तो देखिए हम क्या करेंगे, सीधा सीधा मैं इसको वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने इसको, मैंने मुझे तो याद है, देखिए याद कर रखा है, यानी कि तीन तीन साल की जो वैल्यू है एक से लेकर दस तक वो तो आपको याद ही होनी चाहिए। जैसे दो परसेंट है, दो परसेंट की दर है और समय देखिए हमें तीन साल का दिया है, तो हमें लिखना ना पड़े, हम डायरेक्टली याद कर लेंगे इसको। सिक्स पॉइंट होता है यहाँ पर ये।
बारह सौ आठ, यानी कि देखिए six point one two zero eight percent. ये दो साल की जो होती है इफेक्टिव रेट होती है तीन साल की, दो परसेंट की यानी कि तीन साल के लिए, जैसे तीन परसेंट है और समय है तीन साल, तो इसको क्या लिखेंगे हम, देखिए nine point two seven two seven percent, ये होती है इफेक्टिव रेट तीन साल के तीन परसेंट के लिए। तो ऐसे ही यहाँ पर आपको दस तक तो याद होनी चाहिए, जैसे दस की इफेक्टिव रेट तीन साल के लिए कितनी हो जाएगी, इकतीस पॉइंट एक परसेंट हो जाएगी ये। बाकी याद नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको क्या करेंगे, इस फॉर्मूले इफेक्टिव रेट में पाँच पाँच परसेंट को रख के सॉल्व कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर दिया हमें ये सोलह हज़ार रुपये का निकालना है हमने, पंद्रह पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा ये सेवन सिक्स टू फाइव। देखिए यहाँ से ये पॉइंट हटेगा तो बट्टे में कितना आ जाएगा यहाँ पर ये चार जीरो हम लगा देंगे और दो जीरो आ जाएंगे परसेंट के, परसेंट का साइन हटेगा तो बट्टे में दो जीरो और आ जाएंगे यहाँ पर ये। अब हमें बस यहाँ पर काटा कूटी ही करनी है। अगर देखिए आपको याद है ना तो सिर्फ आपको ये इतना इतना ही स्टेप लिखना पड़ेगा, आपको ये क्या करना पड़ेगा, निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि और आपका टाइम यहाँ पर बच जाएगा। तो देखिए चार तीन जीरो से तो हम तीन जीरो यहाँ पर ये कैंसिल कर देंगे, ये यहाँ पर तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल होगा। अभी हम क्या करेंगे, पच्चीस से इसको काट लेते हैं। तो देखिए पच्चीस से हमने इसको काटा तो यहाँ जाएगा पच्चीस चौका सौ, और चार से हमने इसको काटा चार चौक हो जाएंगे यहाँ सोलह, पच्चीस से हमने इसको पच्चीस छंग कितने होते हैं डेढ़ सौ हो जाएंगे, देखिए सात बचेगा यहाँ, पच्चीस तिया हो जाएंगे यहाँ पिछहत्तर, एक बचेगा और यहाँ जीरो, पच्चीस पंजे हो जाएगा एक सौ पच्चीस। अब नीचे देखिए दस बचा हुआ तो हम क्या करेंगे, इसको पाँच से काट लेंगे, पाँच दूना दस, और पाँच से हम इसको काट लेते हैं। तो देखिए यहाँ जाएगा ये पाँच एकम पाँच, यहाँ एक बचा, पाँच दूना में दस, तीन बचा, पाँच छः और पाँच एकम। फिर देखिए दो से हमने इसको काटा तो दो दूना चार। अब हम क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ जाएगा ये बारह सौ इकसठ, यानी कि दो एकम दो, दो छंग बारह का दो, हासिल लगा एक, दो दूना चार और एक पाँच का पाँच, यहाँ दो एकम दो का दो, पच्चीस सौ बाईस क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन सी होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब देखिए इसके अलावा हम क्या करेंगे, इसमें रेशो मेथड यूज़ करेंगे, तो रेशो मेथड से भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो हमने निकाल लिया, कितना आएगा देखिए पाँच परसेंट की दर है और तीन टाइम पीरियड है, मतलब एक बट्टे बीस। तो बीस का स्क्वायर क्यूब हमें अगर याद है तो हमें आसान हो जाएगा ये। मुझे बीस का क्यूब याद है, अगर बीस का क्यूब आपको याद है तो यानी कि बीस का और इक्कीस का, क्योंकि प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो बनेगा ना वो कितना बनेगा, बीस से इक्कीस का बनेगा, और टाइम कितना है तीन, तीन पीरियड है, तो तीन का हमने क्यूब कर दिया। अगर देखिए क्यूब आपको याद है तो आप इससे भी कम टाइम में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए दो बीस का क्यूब कितना आ जाएगा हमारा निकल के, यहाँ आ जाएगा ये आठ हज़ार, और इक्कीस का क्यूब होता है बयानवे इकसठ। तो ब्याज हमें कितना मिलेगा, देखिए ब्याज मिला हमें यहाँ पर बारह सौ इकसठ का। अब देखिए इसकी वैल्यू हमें कितनी दी गई है, आठ हज़ार की वैल्यू हमें दी गई है सोलह हज़ार। तो देखिए आठ हज़ार की वैल्यू हमें सोलह हज़ार दी गई, ये इसका दो गुना है तो इसका भी हम दो गुना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर कितना ईजी हो गया ये। कहने का मतलब है कहाँ पर आपको कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है ये आपके ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो आप इसको कब करेंगे ऐसा, जब आपकी प्रैक्टिस यहाँ पर थोड़ी अच्छी होगी। तो दो के मल्टीप्लाई हमने कर दी, तो पच्चीस सौ बाईस ही आएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा। तो देखिए रेशो से हमने बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। बाकी यहाँ पर भी टाइम आपको नहीं लगेगा, इफेक्टिव रेट अगर आपको याद है तो आप इससे भी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पर देख लेते हैं हम। देखिए यहाँ पर दिया है कि अर्धवार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की बारह परसेंट वार्षिक दर से पच्चीस सौ की धनराशि कितने वर्ष में अट्ठाईस सौ नौ रुपये हो जाएगी। टाइम पीरियड ही हमें यहाँ पर बताना है, लेकिन यहाँ पर दिया गया है कि अर्धवार्षिक है। देखिए इस टर्म को आपको ध्यान में रखें, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि ज़्यादा जो सिली मिस्टेक होती है ना वो इसी टाइप के क्वेश्चन में होती है। अब देखिए यहाँ पर हमें प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो लिख लेना है, और प्रिंसिपल है ये, यहाँ पर अमाउंट है। अब देखिए दर कितनी दी गई है हमें बारह परसेंट की। देखिए इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना आ जाएगा, तो इसको काट लेते हैं हम किससे, यहाँ पर चार से काट लेते हैं हम, चार से हो जाएगा बारह, चार से इसको काटेंगे तो यहाँ जाएगा। तो प्रिंसिपल देखिए अगर हमारा पच्चीस होगा तो पर हमें कितना इंटरेस्ट मिलेगा, तीन का इंटरेस्ट मिलेगा, तो अमाउंट हो जाएगा हमारा, अमाउंट का रेशो आ जाएगा अट्ठाईस। पर हमें दिया गया यहाँ पर जो हमारा देखिए प्रिंसिपल है वो तो कितना है पच्चीस सौ है, और जो देखिए हमारा यहाँ पर दिया गया है कि ये अट्ठाईस सौ नौ के बराबर है, तो ये क्या है अट्ठाईस सौ नौ के बराबर हो जाएगा। हमने क्या किया इसको चार से काट लिया था। तो देखिए अब क्या करेंगे हम इसको, अब हम इसको सॉल्व कर लेना है बस। तो यहाँ पर देखिए ये तो अट्ठाईस सौ यहाँ आ गया ये, और यहाँ आ गया ये पच्चीस सौ हमारा। तो देखिए ये इसको जब हम इससे देखेंगे तो ये इस पर हम कितनी पावर लगाएंगे कि यहाँ पर आंसर हमारा आ जाएगा। तो पच्चीस का स्क्वायर जब हम करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर ये पच्चीस सौ, और यहाँ आ जाएगा ये बारह परसेंट। ओहो क्वेश्चन देखिए पढ़ने में हमने मिस्टेक कर दी, यानी कि क्वेश्चन में पढ़ने में हमने मिस्टेक क्या करी है, जिस चीज़ को मैंने समझाया था आपको यहाँ पर ये है। देखिए रेट परसेंट जो देखिए यहाँ पर दी गई है हमें वो बारह परसेंट दी गई है एक साल के लिए। तो यहाँ पर हमें ये देखना था कि छः महीने के लिए रेट कितनी हो जाएगी वो, तो एक साल के यानी कि बारह महीने के लिए बारह परसेंट है, तो छः महीने के लिए रेट हो जाएगी छः परसेंट, और इस छः परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू हमें निकालना है तो कितना आ जाएगा देखिए दो से काट लेते हैं हम, तीन बटे आ जाएगा ये पचास के। तो देखिए यही यहाँ पर सिली मिस्टेक होती है, देखिए यहाँ पर हो गई है, ऐसी आपको गलती नहीं करनी है, ध्यान रखना है इस चीज़ से आपको और ज़्यादा ध्यान रहेगा। तो अगली जो सिली मिस्टेक होगी वो भी यहाँ पर देख लीजिए आप। तो देखिए पचास से हमारा क्या हो जाएगा अमाउंट तिरपन हो जाएगा। देखिए हमें दिया गया है कि अमाउंट जो है हमारा वो पच्चीस सौ है, और जो हमारा अमाउंट है यानी कि प्रिंसिपल तो पच्चीस है और अमाउंट है हमारा अट्ठाईस सौ नौ। अब देखिए सीधे सीधे हमें वैल्यू दिख रही है आपको, अगर यहाँ पर ध्यान हो तो यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये ये सीधा सीधा हमें दिख रहा है कि ये पचास का स्क्वायर है।
पच्चीस सौ क्या है, पचास का स्क्वायर है, तो यहाँ पर देखिए तिरपन का भी स्क्वायर कितना होगा, ये अट्ठाईस सौ नौ के बराबर होगा। बस यहीं आपको खेलना है। और ये जो हमने स्क्वायर किया है इसका मतलब क्या है, ये टाइम पीरियड यहाँ पर निकल के आ गया दो। अब ये दो साल नहीं है, अगर आप दो साल देख कर जैसे ही आपने देखा कि पावर दो है और दो साल आपने आंसर टिक कर दिया तो ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें दो साल नहीं है, टाइम पीरियड यहाँ पर दो साल है, टाइम पीरियड दो साल है। एक तो छः महीने का टाइम पीरियड है, दूसरा भी टाइम पीरियड छः ही महीने का है, क्योंकि ब्याज दर कितनी है यहाँ पर, ये छमाही है, तो छः छः महीने का निकल के आएगा एक साल, तो एक साल हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए। यहाँ पर सी आंसर नहीं होगा हमारा, आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, क्योंकि छः छः महीने के दो टाइम पीरियड यहाँ पर बने हैं। सेम क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर ये भी क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ पर बारह परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ पर ये कितना देखिए एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की धनराशि कितने समय में यहाँ पर एक लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये हो जाएगी, जबकि ब्याज यहाँ पर देखिए अर्धवार्षिक रूप से संयोजित किया जाए। मतलब अगर देखिए बारह परसेंट बारह महीने के लिए है तो एक परसेंट होगा, यहाँ पर एक महीने के लिए एक परसेंट होगा और छः महीने के लिए यहाँ पर ये छः महीने के लिए छः परसेंट होने वाला है, तो छः परसेंट हो जाएगा ये छः महीने के लिए। तो छः माही हमें देखना था। अब देखिए छः परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू अभी हमने देखा था कितना होता है यहाँ पर, ये देखिए ये हो जाएगा दो तिया छः और यहाँ जाएगा पचास। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का हम रेशियो लिख लेंगे, ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करते हैं। तो प्रिंसिपल देखिए हमारा पचास है, तो अमाउंट हमारा कितना हो जाएगा यहाँ पर, अमाउंट हो जाएगा हमारा तिरपन के बराबर। पर क्वेश्चन में क्या दिया गया देखिए हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो अमाउंट है हमारा वो तो कितना है एक लाख पच्चीस हज़ार के बराबर है, और जो हमारा देखिए यहाँ पर ये प्रिंसिपल आ गया एक लाख पच्चीस हज़ार, अमाउंट आ जाएगा हमारा एक लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर के बराबर। ये क्या आ गया हमारा अमाउंट निकल के आ गया। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन में हमें थोड़ा स्मार्ट अप्रोच लगा के सॉल्व करना है, इनको पूरा कैलकुलेशन हम नहीं करेंगे। यहाँ पर स्मार्ट अप्रोच हम कैसे लगाएंगे, तो देखिए यहाँ पर अगर आप इसको ध्यान से देखिए ये एक सौ पच्चीस क्या है ये, ये देखिए इस पचास को हम ऐसे लिख लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ इसको पाँच गुणा में मैं दस लिख सकता हूँ, पचास ही तो लिखा हुआ है ये। अब देखिए पाँच का जो क्यूब होता है ये कितना होता है, ये एक सौ पच्चीस होता है पाँच का क्यूब, और जो दस का क्यूब होता है वो कितना होता है एक हज़ार होता है। तो यहाँ पर एक लाख पच्चीस हज़ार को हम एक सौ पच्चीस गुणा में एक हज़ार भी लिख सकते हैं, मतलब पाँच का क्यूब है एक सौ पच्चीस, दस का क्यूब है यहाँ पर एक हज़ार। तो हम क्या कह सकते हैं, इसको भी हम बता सकते हैं सीधा सीधा कि ये भी तिरपन का स्क्वायर होगा। अगर ये पचास का स्क्वायर है तो ये तिरपन का स्क्वायर होगा। ये यहाँ पर देखिए पचास का क्यूब है, सॉरी यहाँ पर स्क्वायर नहीं है, ये पचास का क्यूब है तो ये तिरपन का क्यूब होगा। हमें टाइम ही बताना था यहाँ पर ये।
पूरा हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे <coughs> सॉरी। तो देखिए यहाँ पर टाइम पीरियड आ जाएगा हमारा तीन, यहाँ पर आंसर तीन साल नहीं आएगा हमारा, तीन साल अगर आप आंसर लगा देंगे तो गलत हो जाएगा ये, क्योंकि छः छः महीने के तीन टाइम पीरियड बनेंगे। It means क्या आ जाएगा यहाँ पर, ये यहाँ पर आ जाएगा ये डेढ़ साल, तो डेढ़ साल हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। छः छः महीने के तीन पीरियड मतलब डेढ़ साल होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सात है, यहाँ पर देखिए एक हज़ार की धनराशि पर पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। <clears throat> सक्सेसिव फॉर्मूले से बिना पेन चलाए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आंसर आ जाएगा हमारा देखिए पाँच पंजे पच्चीस पॉइंट, यानी कि आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। क्योंकि देखिए यहाँ पर एक साल में अगर हमें साधारण ब्याज मिलेगा पाँच परसेंट, तो दूसरे साल में हमें साधारण ब्याज कितना मिलेगा पाँच परसेंट, तो दो साल में हमें साधारण ब्याज जो मिलेगा वो दस परसेंट मिलेगा। पर चक्रवृद्धि ब्याज में हमें क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज में हमें साधारण ब्याज के ऊपर भी यानी कि ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलता है। तो देखिए पाँच प्लस क्या आ जाएगा, पाँच प्लस के यहाँ लगा देंगे पाँच गुणा में पाँच बटे सौ, तो ये आ जाएगा हमारा निकल गया किसका चक्रवृद्धि ब्याज दो साल का। तो कितना आ जाएगा देखिए दस पॉइंट दो पाँच निकल के आ जाएगा। दोनों का अंतर कितना निकल के आएगा पॉइंट टू फाइव। देखिए इसको ऐसे नहीं करेंगे हम, डायरेक्टली करेंगे। पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस बटे में यहाँ सौ है तो पॉइंट लग जाएगा यहाँ पर ये, या फिर हम सक्सेसिव निकालेंगे तो पॉइंट यहाँ जाएगा निकल के पॉइंट टू फाइव। दोनों को जो अंतर निकाल के आया कितना आया यहाँ पर ये पॉइंट टू फाइव। तो एक हज़ार का हम क्या करेंगे सीधा सीधा पॉइंट टू फाइव परसेंट निकाल लेंगे। देखिए परसेंट से जब हम परसेंट हटेगा तो बटे में क्या आ जाएगा सौ आ जाएगा, और यहाँ से पॉइंट हटेगा तो दो जीरो इसके आ जाएंगे यहाँ पर। अब देखिए तीन जीरो से तो तीन जीरो कैंसिल हो जाएंगे ये, और यहाँ से एक जीरो बचा तो पॉइंट यहाँ लग जाएगा, मतलब टू पॉइंट फाइव यानी कि ढाई रुपये आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन। दूसरा तरीका क्या है इसको सॉल्व करने का, देखिए दूसरा तरीका है यहाँ पर गोल्डन रेशियो निकाल लेंगे हम इसको। बाकी हम क्या करेंगे इसको उससे भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर गोल्डन रेशो देखिए, गोल्डन रेशो दो साल का कितना होता है टू रेशो वन के बराबर होता है। मतलब देखिए यहाँ पर एक हज़ार का हम क्या करेंगे, इसका एक हज़ार का हम पाँच परसेंट निकालेंगे तो एक हज़ार का पाँच परसेंट कितना निकल के आ जाएगा देखिए पचास के बराबर आ जाएगा। ये ये आ गया एक पाँच पचास परसेंट। अब देखिए इसका भी ये ब्याज आया और चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है, तो हम क्या करेंगे इसका भी हम पाँच परसेंट निकाल लेंगे। तो जब हम इसका पाँच परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा देखिए पाँच पंजे पच्चीस, मतलब टू पॉइंट फाइव आ जाएगा यहाँ पर। और रेशो कितना होता है टू रेशो वन के बराबर होता है। ये तो देखिए यहाँ पर मिलेगा हमें कितना, ये मिलेगा हमें यहाँ पर एस आई मतलब साधारण ब्याज, और ये मिला हमें सी आई, तो ये सी आई मिलेगा हमें, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी हमने देखा था कि जो ब्याज मिलेगा हमें साधारण वो कितना मिलेगा इसका पचास मिल जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यानी कि पचास गुणा में सौ, यानी कि ये आ जाएगा दो तो सौ रुपये प्लस यहाँ कितना आ जाएगा, ढाई के गुणा एक में करेंगे तो हम टू पॉइंट फाइव। तो चक्रवृद्धि ब्याज जो मिलेगा ना हमें वो मिलेगा हमें यहाँ पर एक सौ दो पॉइंट दो रुपये का, और साधारण ब्याज जो मिलेगा हमें वो मिलेगा यहाँ पर सौ रुपये का। दोनों का अंतर हमने पूछा गया था तो दोनों का अंतर यही होता है, ढाई रुपये ही आ जाएगा हमारा आंसर इसका। कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट यहाँ पर सक्सेसिव से आप इसको बिना पेन चलाए सॉल्व कर लेंगे। देखिए चक्रवृद्धि ब्याज से कौन सी धनराशि एक वर्ष के अंत में छः सौ पचास रुपये यहाँ पर तथा दो वर्ष के अंत में यहाँ पर देखिए छः सौ छिहत्तर रुपये हो जाएंगे। अब ऐसे क्वेश्चन में आपको फंसना नहीं है, यहाँ पर हम इसकी रेट परसेंट भी निकाल सकते हैं कि रेट परसेंट कितनी होगी, कैसे हमारा। तो देखिए एक वर्ष में कितनी होगी वो छः सौ पचास रुपये होगी, और दूसरे वर्ष के अंत में कितनी होगी वो छः सौ छिहत्तर रुपये। कितनी बढ़ रही है देखिए यहाँ पर वो छः दो छब्बीस रुपये बढ़ी है वो किसके ऊपर, देखिए छः सौ पचास के ऊपर बढ़ी है वो छब्बीस रुपये। यहाँ लगा देंगे हम सौ तो जीरो से देखिए जीरो ख़त्म, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह दूना में छब्बीस, पाँच दूना में आ जाएगा दस, दो दूना में चार, रेट परसेंट निकल के आ गई हमारी चार परसेंट। तो देखिए एक वर्ष के अंत में क्या हुआ है, राशि छः सौ पचास हुई है चार परसेंट की दर से। अब देखिए एक साल का अगर टाइम है तो एक साल में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों समान होते हैं, एक साल में दोनों में कोई अंतर नहीं आता। अगर एक साल में चक्रवृद्धि ब्याज हमें दस का मिलेगा तो साधारण ब्याज भी हमें दस का मिलेगा, चक्रवृद्धि ब्याज भी दस का ही मिलेगा। इसका मतलब यह है कि छः सौ पचास रुपये जो है वो एक साल का ब्याज इसमें शामिल है, और ब्याज की जो रेट है वो कितनी है, चार परसेंट है। मतलब यहाँ पर ये एक सौ चार की वैल्यू हमें दी गई है और सौ की वैल्यू हमसे पूछी गई है बस, क्योंकि एक साल का ब्याज हमें चार परसेंट ही तो मिला होगा तो एक सौ चार का मान हमें दिया है। हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो दो से हमने इसको काटा तो दो पंजे दस में चार, फिर देखिए दो से हमने इसको काटा तो यहाँ कितना आ जाएगा, ये दो से इसको काटेंगे पचास आ जाएगा यहाँ पर, तेरह से काट लेते हैं हम इसको, तेरह चौका बावन हो जाएगा यहाँ, और ये तेरह पंजे हो जाएगा यहाँ पर ये पैंसठ के। चार से देखिए दो से इसको काटा हमने, दो दूना में चार, दो से इसको काटेंगे हम यहाँ जाएगा ये पच्चीस, दो से इसको काटा हमने यहाँ जाएगा ये गुणा में पच्चीस, छः सौ पच्चीस आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, पच्चीस गुणा में पच्चीस छः सौ पच्चीस। तो देखिए ऑप्शन डी होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। रेट परसेंट हमने यहाँ पर निकाल ली थी इसकी। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, यहाँ पर देखिए ये दस परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष के लिए किसी धनराशि के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर यहाँ पर छः सौ बीस रुपये है, तो वह धनराशि कितनी होगी। बिना पेन चलाए सॉल्व कर सकते हैं भाई हम इसको, क्योंकि देखिए साधारण ब्याज जो मिलेगा ना हमें वो हर साल बराबर मिलेगा, दस गुणा में दस गुणा में दस, ऐसा नहीं होगा यहाँ पर दस प्लस दस दस प्लस दस, मतलब तीस परसेंट का हमें साधारण ब्याज मिलने वाला। और चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिलेगा हमें, इकतीस दशमलव एक परसेंट का हमें ब्याज मिलेगा।
तो देखिए यहाँ पर हमें जो साधारण ब्याज मिलेगा इसको हम दो दो क्या तीन तरीके से भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए हमें जो यहाँ पर इंटरेस्ट मिलेगा ना, देखिए एक साल में साधारण ब्याज मिला है हमें दस, तो तीन साल में मिलेगा हमें साधारण ब्याज यहाँ पर तीस परसेंट का। पर यहाँ पर देखिए हमें निकालना है कि इसका चक्रवृद्धि ब्याज, तो चक्रवृद्धि ब्याज हमें कितना मिलेगा, तो देखिए यहाँ पर दो साल में जो मिलेगा हमें दस यहाँ जाएगा, सक्सेसिव हम लगा रहे हैं देखिए यहाँ पर, बाकी हमें याद भी है ये दस प्लस के यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा ये प्लस के दस गुणा में यहाँ जाएगा ये दस बट्टे में कितना आ जाएगा ये सौ के बराबर। तो देखिए जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा यहाँ, दस प्लस दस और एक इक्कीस। दो साल में जो चक्रवृद्धि ब्याज आएगा दस परसेंट की दर से वो आएगा इक्कीस परसेंट। और तीन साल का हमें निकालना तो हम एक बार इसमें और दस रख देंगे, मतलब यहाँ जाएगा इक्कीस प्लस के दस प्लस के यहाँ कितना आ जाएगा देखिए इक्कीस गुणा में दस बटे सौ के। तो देखिए इफेक्टिव रेट तीन साल के निकाल लेंगे हम दस परसेंट के, तो जीरो से जीरो खत्म, यहाँ से जीरो हटेगा तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा ये दस। देखिए यहाँ इक्कीस प्लस के दस हो जाएगा इकतीस, कोई साफ कर लेते हैं यहाँ पर हम। तो देखिए यहाँ जाएगा ये इकतीस प्लस करते हैं हम इसमें टू पॉइंट वन, तो इकतीस और दो कितना आ जाएगा यहाँ पर ये तैंतीस दशमलव एक परसेंट। तो देखिए साधारण ब्याज तो मिला था हमें, देखिए यहाँ पर ये ये क्या मिला हमें, ये एस आई मिला है, और जो हमें मिला है ये इकतीस पॉइंट वन परसेंट, ये क्या मिला है तीन साल में सी आई मिला है। दोनों का प्रतिशत में अंतर कितने का आएगा, देखिए दोनों का जो प्रतिशत में अंतर आएगा वो कितने का आएगा, यानी कि तीन पॉइंट एक परसेंट का निकल के आएगा। तो हम इसको पूरा लिख लेते हैं यहाँ पर, माइनस कर देंगे हम इसमें से तीस को, तो दोनों का अंतर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर सी आई और एस आई का वो आ जाएगा तीन पॉइंट एक परसेंट। तो परसेंट में हमने अंतर निकाल लिया इसका कितना, बाकी इसको लिखना नहीं था, मैंने आपको लिख करके इसको समझाया, मन में ही इसको निकाल लेते हैं। हम क्या देखते हैं कि तीन साल में तीस परसेंट मिलेगा साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा इकतीस पॉइंट एक परसेंट, दोनों का अंतर आ जाएगा तीन पॉइंट एक परसेंट का। और दोनों का अंतर जो हमें दिया है वो कितना दिया है यहाँ पर देखिए छः सौ बीस के बराबर दिया है। इसका मतलब ये है यहाँ पर ये जो छः सौ बीस हमें यहाँ पर दिया है, ये दिया है हमें थ्री पॉइंट वन परसेंट का मान। सौ का हम निकाल लेंगे तो सौ परसेंट का यानी कि गुणा कर देंगे हम सौ से, और देखिए यहाँ से ये पॉइंट हटेगा तो एक जीरो हम ऊपर और बढ़ा देंगे तो इकतीस गुना हो जाएगा यहाँ ये बासठ के बीस हज़ार आ जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो ऐसे हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करने लेना है, यानी कि इसको लिखना नहीं है हमने, यानी कि ये लिख के नहीं सॉल्व करेंगे हम, इफेक्टिव रेट कभी हम निकालने बैठे तो इसको निकालना नहीं है, सक्सेसिव मन में ही सॉल्व कर लेंगे। सबसे सिंपल डेटा होता है टेन परसेंट का, टेन परसेंट का डेटा सबसे आसान दिया होता है क्वेश्चन में। देखिए लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये किसी धन का चार परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज यहाँ पर एक सौ दो रुपये है। देखिए उसी धन का उसी दर से उतनी ही अवधि के लिए साधारण ब्याज कितना होगा।
तो देखिए साधारण ब्याज कितना मिलेगा दो साल में चार परसेंट की दर से आठ परसेंट, जबकि compound interest कितना मिलेगा हमें चार प्लस के चार आठ, चार चौक सोलह, मतलब आठ पॉइंट वन सिक्स परसेंट मिलेगा हमें। तो देखिए ये क्या मिलेगा हमें, ये सी आई मिलेगा। ये कैसा आया है, ये सक्सेसिव में आप इसको रख के सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे हिसाब से जो देखिए दिया गया है एट पॉइंट वन सिक्स का मान, वो कितना दिया है यहाँ पर एक सौ दो के बराबर, और आठ का मान हमसे पूछा गया है। यहाँ से हम क्या करेंगे, ये पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो यहाँ पर लगा देंगे हम, आठ से काट लेते हैं हम इसको, आठ एकम आठ, जीरो आ जाएगा यहाँ, और आठ दूना में सोलह, एक सौ दो से एक सौ दो कैंसिल, सौ रुपये हमारा क्या आ जाएगा साधारण ब्याज निकल के। तो देखिए ऑप्शन बी होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कर सकते। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।